मंडियों में आलू और नए प्याज की आवक लगातार बढ़ रही है। दरअसल हफ्ते के पहले कारोबारी दिन इंदौर की देवी अहिल्याबाई होलकर थोक मंडी में कारोबारी सप्ताह के पहले दिन नए माल की आवक बढ़ने लगी है। इससे भाव पर दबाव बढ़ता दिखाई दिया है। दरअसल नए प्याज और आलू के दाम नरम पड़ चुके हैं। पुराने माल के दाम पहले से ही टूट रहे हैं और सोमवार को नए आलू की आवक दो से तीन हजार बोरी फिलहाल इंदौर की मंडी में देखने को मिली है। एलआर चिप्स क्वालिटी नया आलू 2800 से तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल पर बिका है, जबकि पुखराज और ज्योति जैसे खाने वाली किस्में अच्छे माल की बिक्री 1300 से 1700 रुपये तक हुई है। उधर प्याज में नए माल की आवक 40 से पैंतालीस हजार बोरी की देखने को मिली है। नया प्याज सुपर 1500 से 1600 रुपये तक बिक रहा है। पुराने माल के दाम टूट रहे हैं। पुराने प्याज में सुपर क्वालिटी भी अब एक हजार रुपये क्विंटल से ऊपर नहीं बिक रही। दरअसल अब मौसम ठंडा होने के साथ पुराने प्याज में अंकुरण होने लगा है, जिसके चलते क्वालिटी पर असर आता दिखाई दिया है और किसानों के पास अभी भी पुराने प्याज का भरपूर स्टॉक है। ऐसे में अब माल निकालने का दबाव फिलहाल मंडियों में दिखाई दे रहा है। उधर उत्तर प्रदेश और पंजाब आदि क्षेत्रों में नए आलू की आवक बढ़ गई है। अगले सप्ताह से नए आलू की आवक इंदौर मंडी में भी बढ़ने की उम्मीद की जा रही है। ऐसे में आलू के नए माल में भी अगले सप्ताह में दामों में गिरावट देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.